हेलो एवरीवन तो चलिए आज बनाते हैं कम तेल में बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता। इसे आप बिना चटनी के भी खाएँगे ना तो भी आपको बहुत ही ज़्यादा ये पसंद आएगा। बनाना इतना आसान है कि आप इसे हर बार मतलब बना करके खाना पसंद करेंगे और देखने से ही लग रहा है कि कितना ज़्यादा ये टेस्टी बन करके तैयार हुआ है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अगर बच्चों को देंगे तो मिर्ची का यूज़ जो है हमें कम करना है। और देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट मैंने बना करके तैयार की हुई है। तो आप वीडियो को फुल वॉच ज़रूर करें, आपको बहुत ही पसंद आएगा और आपका भी इसी तरह से सुपर सॉफ्ट जो है ये नाश्ता बन करके तैयार होगा। तो चलिए इस रेसिपी को जो है बनाना शुरू करते हैं और तोड़ने से ही पता चल रहा है कि कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट बन करके तैयार हुआ है। और इस नाश्ते को बनाने के लिए ज़्यादा कुछ चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि यहाँ पर मैंने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है, बड़ा सा बॉल ले लेना है और इसमें क्या करेंगे, एक कप ले लेंगे सूजी। आप मोटा वाला, बारीक वाला कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से एक कप सूजी लेंगे, इसको इस तरह से बॉल में हमें डाल देना है और हाफ कप इसमें लेना है हमें दही। तो फ्रेश दही का ही यूज़ करेंगे यहाँ पर। इसके बाद जो है अभी इसमें कुछ भी नहीं डालना है, इसको अच्छे से क्या करना है कि हमें मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से मिक्स हो चुका है। अब इसमें क्या करना है कि एक कप सूजी के लिए मैंने यहाँ पर आधे कप दही ली हुई है, तो आधा कप ही क्या करना है कि हमें डालना है इसमें पानी। तो जितना सूजी है उतना ही हमें यहाँ पर पानी या फिर दही का यूज़ करना है। अगर आपके पास दही नहीं है तो आप यहाँ पर पानी का भी, टोटल यहाँ पर पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से पानी डाल करके हमें क्या करना है कि अच्छे से मिक्स कर लेना है। देख सकते हैं अभी देखने में बहुत ही पतला लग रहा होगा, लेकिन क्या करना है इसको जो है हमें ढक करके रखना है 10 मिनट के लिए। 10 मिनट में सूजी जो है काफ़ी अच्छे से फूल जाता है। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं, देख सकते हैं ढक्कन हटा करके जब चेक करेंगे तो पहले से ये गाढ़ा सा लगेगा, देख सकते हैं। तो ये गाढ़ा सा लग रहा है। तब इसको क्या करना है कि हमें डाल देना है मिक्सी के जार में। जो है इस तरह से मिक्सी जार में हमें डाल देना है और इसमें डालना है लगभग यहाँ पर एक चौथाई चम्मच, छोटा चम्मच यहाँ पर हल्दी पाउडर डालेंगे और टेस्ट के अनुसार इसमें जो है हमें डाल देना है नमक। और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं डालना है, इसको अच्छे से क्या करना है कि पीस लेना है। देखिए मैंने यहाँ पर इसी बाउल में मैंने निकाल ली है और देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये पीस जाता है। इसमें मैंने पानी भी नहीं डाली है, कुछ भी नहीं डालेंगे, अच्छे से पीस लेंगे। इसके बाद जो है एक छोटा चम्मच इसमें डाल देंगे जीरा और थोड़ा सा यहाँ पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता है, इसमें इस तरह से डाल देना है। एक हरी मिर्च को यहाँ पर काट करके डालेंगे। तो इस तरह से डाल करके और अच्छे से क्या करना है कि मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पर अपने हिसाब से सब्जियाँ भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। और इस तरह से क्या करना है कि सारी चीज़ें अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर मिर्ची जो है आप स्किप कर सकते हैं।
और यहाँ पर क्या करना है कि दो चुटकी क्या करेंगे, मीठा सोडा डालेंगे, जो खाने वाला सोडा होता है, यही इसमें डाल करके और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब पकाना हो तभी इसमें मतलब सोडा डालें। तो इस तरह से डाल करके और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद जो है क्या करना है कि इसको तुरंत ही हमें पकाना है, जिससे कि एकदम से सुपर सॉफ्ट जो है बन करके तैयार हो। तो इस तरह से क्या करना है, मैंने पैन रख दी है गर्म होने के लिए और इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, लगभग दो से तीन बड़े चम्मच। और इसमें जो है आधा चम्मच चना दाल और आधा चम्मच यहाँ पर उड़द दाल डालेंगे और यहाँ पर आधा चम्मच सफ़ेद वाली तिल डालेंगे। अच्छे से क्या करना है कि इस तरह से भून लेना है हमें, थोड़ा सा कलर चेंज होने तक भून लेंगे। और इसके बाद जो देख सकते हैं यहाँ पर भून चुका है। तो जो हमने यहाँ पर ये बैटर बनाई हुई है सूजी का, इस तरह से हमें डालना है। तो अपने हिसाब से इसको बड़ा छोटा रख सकते हैं और इसको ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे, हल्का सा इसको मोटा ही रखेंगे। तो इस तरह से बैटर हमें डाल देना है। और ये जो बैटर है पैन में बिल्कुल भी चिपकता नहीं है, बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा बैटर डाल करके हमें बढ़िया सा इसको जो है इस तरह से रख देना है, थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे। और इसके बाद जो है इसके ऊपर इस तरह से कलौंजी डाल देंगे। और डालने के बाद जो है इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा मतलब हरी मिर्च को इस तरह से डाल दी है, एक एक इस तरह से जगह जगह पे डाल देंगे जिससे कि अच्छा सा इसका जो है लुक आ जाए। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि इसके अंदर जो है हमने डाली हुई है। तो इस तरह से डाल करके यहाँ पर थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च को काट करके डाल दी है। ये ऑप्शनल है, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं। इस तरह से डालने के बाद जो है अब इसको जो है करना क्या है हमें कि ढक देना है लगभग दो से तीन मिनट तक। और इसको जो है लो फ्लेम पे ही पकाएँगे, तेज़ आंच नहीं करना है। तो इस तरह से ढक्कन हटाएँगे तो देखेंगे कि इस तरह से ये काफ़ी अच्छे से पूरा जो है पक चुका है। तो इस तरह से क्या करना है कि हमें इसको जो है दूसरे साइड पलटना है। तो उससे पहले इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और दूसरे साइड पलट करके भी अच्छे से सेक लेना है। तो देखिए पैन में बिल्कुल भी चिपकता नहीं है और इस तरह से दूसरे साइड पलट देंगे। देखिए कितना प्यारा सा इसका मतलब कलर आया है। हल्दी पाउडर डालने से बहुत ही बढ़िया सा इसका लुक आ जाता है। तो इस तरह से ढक करके दो मिनट और सेक लेंगे और अपने हिसाब से मतलब इसको अच्छे से पकने तक पका लेना है, कच्चा नहीं रखना है। तो इस तरह से हमें दोनों साइड अच्छे से अलट पलट करके अच्छे से इसको जो है सेक लेना है। तो इस तरह से दोनों साइड अलट पलट करके अच्छे से सेक लेना है। बहुत ही कम टाइम में ये बन करके तैयार होता है। ज़्यादा इसमें मतलब तेल भी ज़्यादा नहीं लगता है, कम तेल में भी आप इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इसको जो है प्लेट में निकाल ली है और इसी तरह से बाकी बचे बैटर का भी बना करके तैयार कर लेंगे। तो एकदम से बढ़िया सा टेस्टी सा सॉफ्ट सा बहुत ही टेस्टी मतलब कम तेल में ये नाश्ता जो है बन करके तैयार हुआ है। आप इसे चटनी के साथ खाएं या फिर बिना चटनी के भी खाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है।
तो एक बार इस तरह से ज़रूर बना करके देखिए। छोटा सा वीडियो है, पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। आप इस हेल्दी से नाश्ते को अपने बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, जो कि बहुत ही हेल्दी है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इस तरह से बना करके तैयार कर सकते हैं, या फिर सुबह के या फिर शाम के नाश्ते में भी जब कुछ हल्का फुल्का टेस्टी सा खाने का मन करे तो भी आप इस रेसिपी को जो है बना करके तैयार कर सकते हैं। देखिए तोड़ने से ही कितना ज़्यादा ये सॉफ्ट दिख रहा है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। थैंक्स।